Welcome to Current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम इस वीडियो में पॉलिटी की दूसरी क्लास करने वाले हैं। इससे पहले एक क्लास आई है जिसमें कि हमने संवैधानिक विकास के बारे में चर्चा की थी और ये उसके आगे की वीडियो है। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो आप लोग उसको भी देख लीजिए, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आए कि यहाँ पे क्या चल रहा है। और ये क्लास जो है कुमार गौरव सर का जो ब्रह्मास्त्र बैच है उसका रिवीजन क्लास है। यहाँ पर हम शॉर्ट नोट से रिवीजन करते हैं। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को ऐसे ही आगे वीडियोस मिलती रहेंगी। और आपको बता दें कि इस सीरीज़ में हम पूरा जो ब्रह्मास्त्र बैच कुमार गौरव सर का है उसको कंप्लीट करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं। अगर इसका पीडीएफ आप लोग चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो 1927 में एक्ट आया था, इसमें बताया गया था कि साइमन कमीशन के निर्माण के बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया था। साइमन कमीशन का जो निर्माण है ये 1927 में हुआ था और ये पिछली बार पेट जो एग्ज़ाम है वहाँ पर क्वेश्चन आया था कि साइमन कमीशन का निर्माण कब किया गया था, तो ये 1927 में किया गया था। और साइमन कमीशन भारत 1928 में आया था, बॉम्बे में। इसमें सात सदस्य थे जिसमें कि अंग्रेज़ शामिल थे सिर्फ, इसीलिए भारत में इसका विरोध किया जा रहा था क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। इसी के विरोध में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी और इनके सर पर लाठी लगने के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी और वहाँ पर साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। नेक्स्ट है 1935 का अधिनियम, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। संविधान पर इसका सर्वाधिक प्रभाव है क्योंकि 60% भाग जो है लगभग इसी से, जो वर्तमान में संविधान है इसी से लिया गया है। 1935 एक्ट के तहत प्रांतों में द्वैध शासन समाप्त कर दिया गया था। केंद्र में द्वैध शासन प्रारंभ किया गया था। अवशिष्ट शक्तियां हैं ये केंद्र को दे दी गई थीं। प्रस्तावना विहीन ये एक्ट था। नेक्स्ट पॉइंट है, अखिल भारतीय महासंघ का जिक्र संविधान के निर्माण में नहीं किया गया था। इसके तहत फेडरल कोर्ट की स्थापना 1937 में की गई थी और पहले chief justice sir Maurice Gwyer को बनाया गया था। और इसमें जो फेडरल कोर्ट की स्थापना हुई थी इसमें दो भारतीय सदस्य थे, जैकब और सुल्तान। आरबीआई की स्थापना भी इसी अधिनियम के तहत की गई थी। यंग हिल्टन शाही आयोग की सिफारिश के आधार पर आरबीआई की स्थापना हुई थी और ये एक्ट 1934 में आया था। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी और इसके पहले गवर्नर ओसबॉर्न स्मिथ थे। नेक्स्ट है सूचियाँ। जो ये 1935 का अधिनियम आया था इसमें संघ सूची में 59 विषय थे, समवर्ती सूची में 36 विषय थे, प्रांतीय जो सूचियां हैं इसमें चौवन विषय थे और ये स्थानीय महत्व के थे। जो संघ सूची है इसमें राष्ट्रीय महत्व के 59 विषय थे। वर्मा को भारत से अलग 1937 में इसी अधिनियम के तहत किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत परिषद का अंत इसी के तहत कर दिया गया था और ये जो एक्ट है ये 1 अप्रैल 1937 से लागू हुआ था। जवाहरलाल नेहरू ने कहा, एक ऐसी कार जिसमें ब्रेक तो हैं लेकिन इंजन नहीं है, ये जवाहरलाल नेहरू ने इस एक्ट के पारित होने पर कहा था। उसके बाद क्रिप्स मिशन 1942 में आता है, जिसने संविधान सभा का निर्माण युद्ध के बाद करने के लिए यहाँ पर आश्वासन दिया था। उस समय भारत के वायसराय लिन लिथगो थे और ब्रिटेन के पीएम विंस्टन चर्चिल थे। नेक्स्ट पॉइंट है, गांधी जी ने इसी जो मिशन, ये क्रिप्स मिशन है, इसको पोस्ट डेटेड चेक कहा था। दिवालिया बैंक के नाम भविष्य की तिथि में भुगतने वाला, भुनने वाला, इसको गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक बोला। 1945 में दूसरा वर्ल्ड वार ख़त्म हो गया था और उस समय यूनाइटेड किंगडम की स्थिति खराब थी और वहाँ पर लेबर पार्टी की लेबर पार्टी की सरकार बनी और उसके पीएम एटली बने थे और इन्होंने भारत में संविधान सभा के निर्माण की मंजूरी दे दी थी। इसके बाद आया था कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में भारत में आया था। इसमें तीन सदस्य थे। पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे, अलेक्जेंडर और स्टैनफोर्ड क्रिप्स ये इसके तीन मेंबर थे। यहाँ पर जो क्रिप्स कैबिनेट मिशन है इसमें अलग पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार कर दिया था। संविधान सभा जो है ये 10 लाख जनसंख्या पर एक सीट यहाँ पर निर्माण की गई थी और इसमें उस समय वर्तमान में 38.9 करोड़ जनसंख्या थी, इसलिए thirty three eighty nine seat यहाँ पर आवंटित की गई थी। उस समय जो चुनाव हुआ था उसमें 389 सीट पर चुनाव हुआ था और जो चुनाव हुआ था उसमें दो सौ छियानबे अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ था, सीटों पर अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ था, जिसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांतों में दो सौ बानवे सीटें थीं और चीफ कमिश्नरी में चार सीटें थीं। इसके अलावा तिरानबे सीटें मनोनीत थीं देसी रियासतों की। टोटल 389 सीट थीं, उसमें दो सौ छियानबे यहाँ पर चुनाव हुआ था और ये ब्रिटिश भारतीय प्रांत की दो सौ बानबे, चीफ कमिश्नरी चार थीं, मनोनीत तिरानबे थीं, जिसमें कि देसी रियासतें शामिल थीं। जो चार चीफ कमिश्नरी थीं उनमें शामिल थे कुर्ग, बलूचिस्तान, दिल्ली, अजमेर और मेरवाड़।
तीन समुदाय यहाँ पर मुख्यतः चुनाव में लड़े थे, सामान्य, मुस्लिम और सिख। ये इनके बीच में मतलब चुनाव हुआ था। जो जनरल की सीटें थीं ये 212 थी, 213 थी। मुस्लिम को 79 सीटें मिली थी, सिख को चार सीटें मिली थीं। जो इलेक्शन हुआ है दो सौ छियानवे सीटों पर, उसमें 208 सीटें कांग्रेस को मिली थीं, तिहत्तर सीटें मुस्लिम लीग को मिली थीं और 15 सीटें अन्य को मिली थीं। 16 अगस्त 1947 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मुस्लिम लीग के द्वारा मनाया गया था। संविधान सभा में कुल 15 महिलाएं थीं। इनके बारे में आगे देख लेते हैं कौन-कौन सी महिलाएं हैं। तो आप लोग इनको ध्यान रखिए क्योंकि महिलाओं से क्वेश्चन एग्जाम में आता है, तो बारी-बारी से सबका देख लेते हैं और उनके महत्वपूर्ण कार्य जो थे वो देख लेते हैं। संविधान सभा में कुल 15 महिलाएं थीं, जिसमें कि पहली सरोजिनी नायडू, और ये कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थीं और इन्होंने कानपुर के 1925 के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अगर पूछता है कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी तो वो एनी बेसेंट थी, लेकिन भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल भी बनी थी बाद में। इनकी बुक का नाम गोल्डन थ्रेशोल्ड है और 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। दूसरी हैं विजय लक्ष्मी पंडित, ये भारत की तरफ से यूएन महासभा में विश्व की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी और इनका कार्यकाल उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा था। एनी मस्करीनी ये त्रावणकोर केरल की रहने वाली थी। रेणुका रे पश्चिम बंगाल की थी। आप लोग इनके नाम ध्यान रखिए, अगर एग्जाम में आता है तो आप लोग उसको कर लेंगे। अम्मू स्वामीनाथन ये मद्रास की रहने वाली थी और ये 8 मार्च 1975 को मदर ऑफ the year इनको घोषित किया गया था। राजकुमारी अमृत कौर उत्तर प्रदेश से संबंधित थीं और ये पहली कैबिनेट महिला मंत्री थीं। इनको हेल्थ मिनिस्ट्री दी गई थी और ये 1950 में डब्ल्यू एच डी की अध्यक्ष, डब्ल्यू एच ओ की अध्यक्ष भी बनी थी। पूर्णिमा बनर्जी उत्तर प्रदेश से संबंधित थी। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। वर्तमान में इसके हेड डॉक्टर टेड्रोस हैं, आप लोग इसका ध्यान रखिए। और इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। मालती चौधरी उड़ीसा से संबंधित थी। लीला राय बंगाल की थी। बेगम एजाज रसूल एकमात्र मुस्लिम महिला जो कि चुनाव जीत कर आई थी, इनका नाम है बेगम एजाज रसूल, एकमात्र मुस्लिम महिला थी।
दक्षायणी वेलायुधान मद्रास से संबंधित थीं। दुर्गाबाई देशमुख मद्रास की थीं। हंसा मेहता मुंबई की थीं और कमला चौधरी भी चुनकर आई थीं। महात्मा गांधी ने संविधान, महात्मा गांधी जो थे ये संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। संविधान सभा के कुल अधिवेशन 12 हुए थे, ये भी कभी-कभी पूछ लेता है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर को हुई थी और इसके अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था। हैदराबाद रियासत ने इसमें भाग नहीं लिया था। इसके उपसभापति फ्रैंक एंथनी को बनाया गया था। 11 दिसंबर को फिर से संविधान सभा की बैठक हुई थी और यहाँ पर पहले स्थायी सदस्य अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था और ये संविधान सभा की दूसरी बैठक थी। अस्थायी अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। उपाध्यक्ष एच सी मुखर्जी को बनाया गया था। संवैधानिक सलाहकार बी एन राव को बनाया गया था। ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत आता है, दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखें। 9 दिसंबर को पहली बैठक हुई और इसके अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा बने थे और बाद में 11 दिसंबर को दू-, दूसरी बैठक होती है और इसके अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को बनाया जाता है। उपाध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे, संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। नेक्स्ट है 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया और 22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव पास हो गया था। ये डेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 22 जनवरी 1947 को जो प्रस्तावना है ये पास हो गई थी और इसको पेश जो है 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। संविधान सभा का जो पहला सत्र है ये 9 दिसंबर 1946 से 23 दिसंबर 1946 तक चला और इसमें कुल 12 सत्र आयोजित किए गए थे। 12वां सत्र 24 जनवरी 1950 को आयोजित किया गया था और ये लास्ट सत्र था संविधान सभा का। 22 जुलाई 1947 को तिरंगा को राष्ट्रीय ध्वज के तौर पर अपना लिया गया था। प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त 1947 को हुआ था। इसमें 7 सदस्य थे, एक अध्यक्ष और से 6 इसके मेंबर थे। एक ट्रिक है इसको पहचानने की, अंबेडकर आएंगे माधव मित्र मुंशी कृष्ण के साथ खेत पर गाय चराने, ये इसकी ट्रिक है। आप लोग उसको ध्यान रखें कि यहाँ पर जो प्रारूप समिति है इसके अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर को बनाया गया था। दूसरे सदस्य एन गोपाल स्वामी अयंगर थे। तीसरे अल्लादी कृष्ण स्वामी अयंगर, फोर्थ थे सदस्य डॉक्टर के एम मुंशी, एकमात्र कांग्रेस के सदस्य ये थे। Syed Mohammad Saadulla, N Madhavrao, B L Mitra के अस्वस्थ होने के बाद इनको सदस्य बनाया गया था। टी टी कृष्णमचारी 1948 में डीपी खैतान की मृत्यु के बाद इनको सदस्य बनाया गया था। तो ये सातों जो सदस्य हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, ये आप लोग ध्यान रखें। कुछ यहाँ पर समितियाँ बनाई गई थी, उनके बारे में देख लेते हैं। संघ, शक्ति और संविधान की जो समिति थी उसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। जो केंद्र में जो भी समितियां बनी थी मेन मेन संघ, शक्ति और संविधान, इसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। प्रांतों के लिए जो समिति बनी थी उसके अध्यक्ष सरदार पटेल थे, क्योंकि इन्होंने प्रांतों का एकीकरण किया और इन्हीं को अध्यक्ष बनाया गया था। जैसा कि आप लोगों को पता होगा 31 अक्टूबर को एकता दिवस मनाया जाता है, क्योंकि उसी दिन सरदार पटेल की जो जयंती है उसको मनाते हैं। नियम और संचालन जो समिति थी उसके अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद थे, क्योंकि यही जो संविधान सभा है इसके पहले स्थायी सदस्य भी थे और बाद में आगे चलकर ये भारत के राष्ट्रपति भी बनेंगे। संघ शक्ति संघीय संविधान की जो समिति थी उसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। प्रांतीय संविधान मूल अधिकार के जो समिति थी उसके अध्यक्ष सरदार पटेल थे। राष्ट्रीय ध्वज प्रक्रिया और नियम समिति के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद थे। अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष भी सरदार पटेल थे। तो सरदार पटेल जो हैं ये प्रांत और अल्पसंख्यक जो है यहाँ पर इनको बनाया गया था। मूल अधिकारों के लिए भी सरदार पटेल ही अध्यक्ष थे। नेक्स्ट पॉइंट है, उप समितियां यहाँ पर बनाई गई थी। अधिकार के लिए जो समिति बनी थी उसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। इसकी ट्रिक है अधिकार जेब में, अधिकार जेब में मतलब अधिकार के लिए जो समिति बनी उसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे, अधिकार जेब में। अल्पसंख्यकों के लिए जो उप समिति बनी थी उसके अध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे। कुछ पॉइंट और हैं। 16 मई उन्नीस सौ उनचास को भारत राष्ट्रमंडल देशों का सदस्य बन गया था। राष्ट्रमंडल देशों में बता दें कि जो वो देश होते हैं जिन पर ब्रिटेन ने कभी ना कभी अधिकार किया हो या पर उन पर रूल किया हो, वो लोग राष्ट्रमंडल सदस्य देशों के मेंबर थे। ये कोई बाध्यकारी नहीं था, अगर आप चाहते हैं तो बन सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं थी। नेक्स्ट है, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था और 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। और इस बार का जो 12वां हिंदी सम्मेलन है ये फिसी में आयोजित किया गया था, तो ये आप लोग लेटेस्ट जानकारी ध्यान रखें।
26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा का ग्यारहवां सत्र आयोजित किया गया था और इसमें संविधान का निर्माण पूर्ण हो गया था। संविधान जो हम लोगों का है ये दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन में बनकर तैयार हुआ। इतने दिन इसको लगे थे बनने में। छब्बीस नवंबर को संविधान बना था, इसीलिए संविधान का निर्माण का पूर्ण हुआ था, इसीलिए छब्बीस नवंबर को विधि दिवस मनाया जाता है और इसको संविधान दिवस भी कहते हैं। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ एक्ट लागू हो गए थे, जिसमें प्रमुख थे आर्टिकल 394 में जो भी लिखा गया है, पंद्रह एक्ट लागू हो गए थे, साथ में तीन सौ चौरानबे भी इसमें लागू हुआ था। तो कुल मिलाकर पंद्रह जो आर्टिकल थे वो इस दिन लागू कर दिए गए थे, जिस दिन संविधान जो निर्माण है इसका कार्य पूर्ण हुआ था। छब्बीस नवंबर को विधि दिवस या फिर संविधान दिवस मनाया जाता है, आप लोग इसको ध्यान रखें। चौबीस नवंबर, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो हम लोग का संविधान है इसकी संविधान सभा की अंतिम बैठक भी होती है और इसी दिन राष्ट्रगान और राष्ट्रीय गीत को स्वीकार किया जाता है और देश में पहली बार राष्ट्रपति का चुनाव होता है और बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति बनते हैं और, और हम लोग का संविधान जो है ये लागू हो जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। चैनल को अगर पहली बार आप लोग आए हो तो सब्सक्राइब कर लें। आगे के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो हमारे संविधान के स्रोत हैं और संविधान से रिलेटेड महत्वपूर्ण बातें और अनुसूचियों के बारे में जानकारी लेंगे। तो आप लोग चैनल पे बने रहें। धन्यवाद।